दोस्तों आपने ये तो जरूर सुना होगा कि साप को दूद पिलाया जाता है या फिर देखा भी होगा लेकिन आज आप एक ऐसा सत सुनेंगे कि फ्यूचर में ना ही कभी आप साप को दूद पिलाएंगे और ना ही पिलाने देंगे बता दें आपको कि दूद सिर्फ वही साप पीता है जो काफी समय से भूखा हो और वो भी दूद को पानी समझ कर चुकि साप एक मांसाहारी जीफ होता है इसलिए साप को सिर्फ मांसाहारी चीज़ें ही खिलाई जा सकती है हाँ आपने देखा जरूर होगा कि नाग पंचमी वाले दिन साप दूद तो पी ही लेता है लेकिन जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि साप भूखा हो तभी दूद पीता है और वो भी दूद को पानी समझ कर पर हैरानी करने वाली बात तो ये है कि अगर उन सापों में से कोई साप जखमी हो या फिर किसी साप को कोई छोटा सा चोट भी लगा हो तो दूद पीने के बाद उस जखम पर मवाद यानि की पस और 15 दिनों के अंदर ही अंदर उस साप की मृत्ति हो जाएगी उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी बातों पर गौर डालेंगे ऐसी ही informative और knowledgeable facts जानने के रिए हमाय चैनल को subscribe अभी करें Thank you